अब बिहार के अगर बात की जाए क्योंकि पपू यादव अब नए-नए कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हुए उनकी तरफ से पहले ये एलान कर दिया गया था कि वो पूर्णिया से तो जरूर लड़ेंगे लेकिन पूर्णिया की सीट जब से आरजेडी को गही है वहीं पर पपू यादव की तरफ से सवाल उठाये जा रहे है कि आखिरकार क्या वो अकेले चुनाव लड़ेंगे या कॉंग्रेस पार्टी के मद्ने नजर वहीं पर रह जी बिलकुल और पपू यादव कह रहे हैं कि देश भर में फैले पूर्णिया लोकसभा शेत्र के साथी मेरे जन नामंकिन में शामिल होना चाहते हैं उनकी सुविदा के लिए पूर्णिया की महान जनता द्वारा प्रस्तावित नामंकिन तिथी 2 एप्रेल की जगा 4 एप बंदन हित में पूर्णिया सीट पर पूर्णर विचार करें कॉंग्रेस के लिए छोड़ दें जो टॉप लीडर्शिप है उनके साथ विचार सरमस्ट करेगी पूर्णिया सीट को लेके क्योंकि देखे पपू यादव का लगातार ये कहना है कि वो पूर्णिया सीट से लड़ेंगे और 4 एप्रिल को जो है वो अपना नमंकन करेंगे पूर्णिया से वहीं जब पपू यादव कॉंग्रिस में अपनी पार्टी को मर्च कर रहे थे देश की राजानी दिल्ली में उसे ठीके एक दिन पहले वो आज़ेडी के बड़े नेता हाला कि पपू यादव के तरफ से ये रिक्वेस्ट किया जा रहा है आज़ेडी को कि अब पूर्ण विचार करें पूर्णिया सीट को लेके और जो आज़ेडी के कैंडिडेट है उनका नाम वापस ले और कॉंग्रिस का कैंडिडेट को रखे पूर्णिया को लेकर लेकिन पपू यादव पहले से अलयान कर रहे है कि चार तारी को नामंकर ना भरा जाएगा है लेकिन ये अपील भी करते हुए नज़र आ रहे है आज़ेडी को कि पूर्णिया सीट पर दुबारा विचार करें